नमस्कार, आप देख रहे हैं Faridabad News. मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह। इस वक्त हम हैं फरीदाबाद ओल्ड अहीरवाड़ा में और यहाँ एक दुखद खबर है और हैरान करने वाली भी खबर है। एक साल पहले निधि गुप्ता की आकांश गुप्ता के साथ शादी हुई थी और पहली Wedding Anniversary पर आकांश गुप्ता अपनी पत्नी को बहला फुसला कर कहें या जबरन कहें या कोई ना कोई झांसे में लेकर उसको गोवा ले गया कि एनिवर्सरी गोवा में मनाएंगे। उससे पहले दोनों में कुछ न कुछ बात होती थी और निधि गुप्ता एक डायरी में लिखती थी, जो भी एक्सपीरियंस होता था, कभी लड़ाई झगड़ा हुआ, कभी उसको पता चलता था उसके पति का बिहेवियर बदला हुआ है तो वो डायरी में लिखती थी। अभी डायरी मायके वालों के पास है। जब आकांश गुप्ता अपनी पत्नी को गोवा लेकर गया, Wedding Anniversary मनाई, लेकिन 28 अप्रैल को उसने रात में फ़ोन करके मायके वालों को बताया कि आपकी बेटी मर गई। अब ये सभी हैरान हैं, दुख दुखी हैं। इनको लगता है बेटी की हत्या भी हो सकती है क्योंकि पहले लड़ाई झगड़ा होता था। तो हम आपको निधि गुप्ता और आकांश गुप्ता की फ़ोटो भी दिखाएंगे, फिर इनसे बातचीत करेंगे। ये पिताजी हैं, ये माताजी हैं। तो ये फ़ोटो दिखाइए, ये देखिए, ये निधि की फ़ोटो है। ये देखिए, थोड़ा सा जूम करता हूँ मैं। ये निधि की फ़ोटो है और ये इनके पति की फ़ोटो है। तो आप लोगों ने देखा निधि की फ़ोटो और इनके पति की फ़ोटो। अब हम बातचीत करते हैं। आप भाई हैं, आप पिताजी हैं, आप माताजी हैं, तो अपना परिचय दीजिए। नमस्कार, क्या नाम है आपका?
सुशील कुमार गुप्ता।
आपको क्या सूचना मिली गोवा से?
गोवा से सूचना मिली मुझे समाचार सवा तीन बजे रात को गुप्ता जी का फ़ोन आया, आकांश गुप्ता के पापा का, कि भाई आपकी बेटी की तबीयत ज़्यादा ख़राब है और आप मेरे पास आ जाओ।
हम्म, हम्म,
मैंने उनसे कहा, मैंने कहा गुप्ता जी मेरे पास कोई साधन नहीं है, आप इस बात का वो करो कि आप मेरे पास आ जाओ, आप जैसा कहोगे वैसा कर लेंगे।
हम्म,
उन्होंने कहा नहीं नहीं मैं नहीं आ सकता, मेरा मन बहुत दुखी है, आप यहाँ पर आर पी एस सवाना में आ जाओ।
हम्म,
हम दोनों पति पत्नी साढ़े तीन बजे यहाँ से घर से निकले। बाहर उनतीस सेक्टर की रेड लाइट से थ्री व्हीलर लिया और हमें चलने को ही तैयार थे। तभी गोवा से फ़ोन आया, जो इनके जानकार थे, कि जी आपकी बेटी का देहांत हो गया है।
हम्म, अच्छा।
हमने उनसे कहा कि मन का भाई आप जो है एकांश से बात करवाओ हमारी।
हम्म,
उन्हें आकांश को फ़ोन दिया। आकांश से हमने पूछी कि बेटा क्या बात हो गई, तो उसने छुटते ही हमें जवाब दिया कि मुझे पता नहीं क्या बात हुई है।
हम्म, अच्छा।
मन का वो बीमार थी। उन्होंने कहा जी मुझे पता नहीं है, मैं परेशान हूँ, मुझे मत परेशान करो, मुझे कोई पता नहीं है कि उसके साथ क्या हुआ है।
हम्म हम्म
अब उसमें जब हम गुप्ता जी के पास पहुँचे तो गुप्ता जी ने बोला कि आकांश ने मुझे बताया कि रात को हम डिनर करके आए थे किसी जानकार के यहाँ पर, ग्यारह बजे यहाँ पर आए हैं होटल के रूम में, दो बजे के करीब उसको उसको वो चिल्ला कर उठी है और एकदम ठंडी पड़ गई है।
हम्म। हम्म
तो हमें इस बात का मतलब हमें होशो हवास नहीं रहा कि हम क्या करें।
हम्म
लड़के का फ़ोन अपने पापा के पास आया कि पापा मैं क्या करूं। पापा ने उनसे कहा कि बेटे इन्हें आस आसपास जो भी हॉस्पिटल है उसमें ले जाओ।
हम्म
लेकिन उस लड़के ने इस इस काम के लिए ही कम से कम डेढ़ घंटा लगा दिया।
हम्म
वो चार बजे वहाँ प्राइमरी हेल्थ सेंटर है उसके पास में ही, उसमें लेके पहुंचा तो डॉक्टर ने कहा कि बेटा आपने तो बहुत देर कर दी, इसका तो देहांत हो चुका है।
हम्म तो आप माता जी से बातचीत करते हैं। बेटी ने कुछ बताया था कभी लड़ाई झगड़ा हुआ या कोई दहेज का मामला हो?
हाँ ये कहती मुझे परेशान करते हैं जो जो कुछ लाएगी अपने पीहर से लाएगी यहाँ से तेरे को कुछ नहीं मिलेगा।
हम्म। ससुराल कहाँ पर था? फरीदाबाद में और गोवा में कहाँ पर था?
गोवा में ससुराल नहीं थी उसकी, गोवा में तो इसके लड़के के दादाजी रहते थे, बीस पच्चीस साल थे, वो इनका कारपेट का काम था, तो इनके वहाँ पर संबंध अच्छे थे।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म
लेकिन मेरी बेटी की जो ससुराल है वो R P S Sawana T nine में,
हम्म हम्म हम्म।
हाउस नंबर 908।
अच्छा, ससुराल यहीं पर है, दादाजी गोवा में रहते हैं।
दादाजी गोवा में रहते थे, लेकिन ये काफ़ी पहले वहाँ रह के आए थे।
हम्म हम्म
डी के गुप्ता और इनकी फैमिली जब बच्चे छोटे थे तो ये गोवा में दो चार साल वहाँ रह कर आए थे, लेकिन उसके बाद ये यहाँ पर सेटल हो गए फरीदाबाद में।
हम्म। तो आप लोग जैसा कि माता जी बता रही हैं कि सारा सामान कपड़ा वगैरह सब कहते थे यहीं से खरीदो, कुछ भी लेना होता था, कोई भी नीड होती थी तो कहते थे मायके से ले आओ, वो लोग नहीं देते थे। तो आपने भी कभी ऐसा सुना हो?
ऐसा सुना था जो उसकी नंद थी वो उसको परेशान करती थी, वो अपनी मम्मी को भड़काती थी कि निधि को कोई भी बाज़ार से सामान मत दिलवाओ।
हम्म
वो अपने भाई से भी यही कहती थी कि भाई इसकी ये कोई भी चीज़ जो है ना इसकी पसंद से मत लेना, वरना ये तुम्हें भी परेशान करेगी, तेरे से भी ये अपनी पसंद का सामान मांगेगी।
हम्म हम्म
तो इससे अपनी मम्मी से वो ये कहती थी कि इसको जो भी लाना है वो अपने पीहर से लाएगी, तुम मत ला करके दो इसे, जो भी लाएगी अपने पीहर से लाएगी।
हम्म। अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
इन्होंने लगाया ही क्या है, जबकि हमने अपनी हैसियत से बढ़ कर के उनको गोल्ड भी दिया है और जो भी हमारे से बनाया उस हैसियत से बढ़ कर के उनको दान दहेज दिया।
हम्म। तो आप बताइए सर, आप भाई हैं, इधर आ जाइए, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पुनीत गुप्ता है।
आ, बहन कितना पढ़ी लिखी थी?
बहन ने एमबीए किया हुआ है और एचआर थी वो, उसकी बीस पच्चीस हज़ार सैलरी थी। कैसा था शादी से पहले ना इन लोगों की बात होती थी, तो कैसा था ये पहले बोला जाता था कि भैया तू दो तीन चार महीना वेट कर, मैं तुझे शादी के बाद तू जॉब कर लेगी। फिर धीरे धीरे लड़का माँ बाप के दबाव में आके, बहन के दबाव में आके उसने हर चीज़, मतलब जो उसको शादी से पहले उसने सपने दिखाए थे ना, परमिशन दी, ये तो जो तेरा दिल करे वो पहनना, जो तेरा दिल करे वो खाना, सब चीज़ की परमिशन दी। लेकिन शादी के बाद वो सारी परमिशनें ख़त्म हो गई। वो फिर मम्मी के हिसाब से चलना है, मेरी माँ के, जो मेरी माँ बोल दी वही होना है, ठीक है। रिस्ट्रिक्शंस थे, लड़का चाहे चिकन खाए कुछ भी करे, लेकिन बेटी चप्पल पहन के किचन में भी नहीं आ सकती, क्योंकि वो बहू थी, वो खुद की बेटी तो नहीं थी। तो बहुत सारे उस पर रिस्ट्रिक्शंस लगाए और इतना परेशान कर दिया उसको, इतना परेशान कर दिया कि वो शादी के बाद जब दो तीन महीने बाद घर आई थी ना, तो उसके, उसकी हालत देखने वाली थी। लेकिन फिर भी क्या है, समाज है, हम लोगों का समाज है, तो हम लोग क्या सोचते हैं कि चलो ठीक है भैया, अब शादी तो हो गई है, यहाँ पे भी तो हम लोग समाज में ही रहते हैं ना, तो हमको कल को कोई ताना ना मारे हमारी बेटी को लेके। तो उसके दो नहीं, उसके चार माँ बाप है, वो दो बाप दो, दो माँ की ना अकेली बेटी थी, मतलब मेरे मामा मामी की चारों की अकेली बेटी थी वो, ठीक है। तो इनके लिए वो सब कुछ थी और ये चीज़ उसको मालूम थी कि उनके लिए जो भी है वो यही है, इसकी वजह से ये लोग जिंदा है। मेरे मामा का दस साल पहले ऑपरेशन हो चुका है, मेरी मामी का पिछले साल ही ऑपरेशन हुआ है, कैंसर की पेशेंट है, ठीक है, उसको सब पता था। वो मेरी मामी से बात करने के लिए तैयार नहीं, मेरे मामा से बात करने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि एक दो बार हम लोगों के क्या है ज़्यादा मनमुटाव हो गए थे, तो समझौते के, जब समझौता होता था, बैठ के बात करते थे, तो उसको एक दो बार मामी ने एक दो बात बोल दी कि भाई मेरी भी तो बेटी है ना, तुम जैसे अपनी बेटी को दूसरे घर में दिए तुम उसको सपोर्ट करते हो, वैसे मेरी बेटी को सपोर्ट करो, क्योंकि सात फेरे तो तुमने लिए ना, तो तुम्हारा फ़र्ज है कि तुम अपनी माँ को समझाओ कि मम्मी अब तो ये यहीं की है, तो अब तुम थोड़ा तुम झुको, थोड़ा ये झुकेगी, सही सब सही हो जाएगा। लेकिन ऐसा कभी हुआ ही नहीं। गोवा भेजने में इसके बाप का हाथ, टिकट करने वाला इसका ससुर था, उसने इनके टिकट किए सात दिन के, तीन दिन एक होटल, तीन दिन दूसरा होटल, वो जंगलों में, तीन दिन जो दूसरा होटल था वो जंगलों में। तो, तो ये प्री प्लान, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, हम तो चाह रहे हैं कि पुलिस इस चीज़ की कार्रवाई करे कि ये अचानक से इकतीस साल की जवान लड़की को, जब वो इतना टेंशन में थी, जब तुमने उसको दस दिन ब्लीडिंग में छोड़ दिया था, उसको ब्लीडिंग जारी है दस दिन, उसका तुमने जाके बल्लभगढ़ में तुमने उसका डिस्चार्ज करवा दिया, हाँ, तुमने उसका अबॉर्शन करवा दिया, वो तब नहीं मरी। वो एक होटल के कमरे में जब वो एनिवर्सरी मनाने चली गई, अचानक से उसको क्या हो गया, वो मर गई। हाँ, और गोवा की पुलिस ने ना वो कमरा चेक किया, गोवा की पुलिस ने ना वो कैमरा चेक किया, सीसीटीवी फुटेज चेक नहीं किया। जब हम गोवा गए हैं, इनके इनकी तरफ से आने वाले कम से कम 20 से 25 लोग थे। वो कौन 25 लोग थे? वो लड़का कहाँ लेके गया मेरी बहन को, किसके घर पे उसने खाना खिलाया? मैं चाहता हूँ कि भैया हमें पूरा तुम लोग वो दिलाओ ना, इंसाफ दिलाओ। हमारी जो पिक्चर है वो क्लियर होनी चाहिए कि भैया ऐसे नहीं ऐसे था। हम तो सिर्फ और सिर्फ जस्टिस मान रहे हैं कि भैया हमारी बहन कैसे मरी, हमको पता होना चाहिए वो कैसे क्या हुआ उसको। हमारी सबसे बड़ी तकलीफ ये है। और हमको गोवा की तरफ से कोई भी, हमको तो वहाँ पे थ्रेडिंग मिली है जी, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ने हमको थ्रेड दिया है कि तुम लोग, दीपक नाम करके था, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे, दीपक वेंकर ना, दीपक वेंकर करके बन, वो थे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर। उन्होंने हमको इतना तक बोल दिया था कि गोवा के अंदर तुम्हारी आवाज़ नहीं निकलनी चाहिए, कोई भी ड्रामा नहीं चाहिए, जो करना है तुम फरीदाबाद में जाके करो। ठीक है जी। देखो जी, बीजेपी की गवर्नमेंट यहाँ भी है, बीजेपी की गवर्नमेंट वहाँ भी। हम तो ये सोच के गए थे, हम तो खुश होके गए थे कि बहुत अच्छी जगह है गोवा, महाराष्ट्र का हमने नाम सुना है कि वहाँ पे पुलिस बहुत ज़्यादा सक्षम है ये सब चीज़ों में, तो हमको जाते हमको न्याय मिल जाएगा। हमको बोला गया एसएसओ से, जो लेडीज़ थी, क्या नाम था उनका एसएसओ का, सुमिता नाम था। उन्होंने मेरे पापा को और मामा को दोनों को ये प्रॉमिस किया था कि तुम्हारी कंप्लेंट लिखी जाएगी, उसके बाद पोस्टमार्टम होगा। ठीक है जी। हम वहाँ पहुँचे, सुबह में हम वहाँ पहुँचे, हमने बोला जी हमारा पोस्टमार्टम करवाना है तो हमारी कंप्लेंट लो। जी नहीं, अभी कंप्लेंट नहीं होगी, पहले हल्फनामा होगा, बॉडी की जांच होगी। ऐसा कौन सा अंतर्यामी था वो दीपक जो कलेक्टर साहब थे, उन्होंने बॉडी को देख के ही, बॉडी की नाक पे पूरे चोट के निशान थे, उसका लिप्स कटा हुआ था जैसे किसी ने उसको दांत से काटा हो, ठीक है, उसके पूरे फेस पे ब्लड था और उसका ये पूरा गला ब्लैक स्पॉट थे गले पे। तो तुमने उसको देखते ही ये बोल दिया कि ये तो नेचुरल डेथ है, पोस्टमार्टम भी नहीं हुआ है ना, तुमने कंप्लेंट लिए।
आप वहाँ पर थे उस वक्त?
मैं, हम पांच लोग गए हैं, हम पहले दो गए हैं, लड़की लड़के के बाप के साथ दो लोग गए हैं, मेरे पापा मेरे मामा। वहां पे जाके उस बंदे ने इनको अकेला छोड़ दिया। वो साढ़े चार बजे इनको स्टेशन, पुलिस स्टेशन छोड़ के गायब हो गया कि जी मुझे तो किसी से मिलना है। ये लोग दोनों नए लोग वहाँ पे, इनको पता ही नहीं है कहाँ पे कहाँ जाना है, इनको कुछ आइडिया ही नहीं है। इन लोग ने जाके कैसे कैसे करके वो ड्राइवर से हेल्प लेके ये लोग लिए। तो इन लोगों ने बोला भैया हमको यहाँ पे कुछ सेफ नहीं लग रहा है, क्योंकि उसके साथ जब हम पुलिस स्टेशन में थे तो उसके पास मैन पावर था, उसको गाड़ियाँ ही लेने के लिए, तो हम लोग यहाँ पे अनसेफ फील कर रहे। तो उसके बाद मामा ने फटाक से बोला कि पुनीत तुम, कपिल भैया और मुने मामा बोले तुम तीनों अगली फ्लाइट पकड़ के पहुंचो। हम लोग को इतना मजबूत लोग नहीं है, हम लोग भी दस दस बीस बीस हज़ार रुपये की नौकरी करने वाले लोग हैं। हम लोग वहाँ से गए, वहाँ पे पहुँचे हो, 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 अपना होटल लिया था हुआ था इन्होंने होटल पहुँचे। उसके बाद होटल से हम लोग सुबह साढ़े आठ बजे ये जीएमसी करके वो वहाँ पे था हाँ उसमें मोर्चरी में उसको रखा हुआ था। तो वहाँ पे हमने उससे कंपाउंडर से रिक्वेस्ट किया तो उसने बॉडी दिखाया। तो वो बॉडी जैसे ही बाहर निकाला है मतलब वो लड़की के फेस से ही दिख रहा है जो एक डरा हुआ फेस होता है ना पूरा नाक पूरा उसका लिप्स गला पूरा मुँह पे खून के धब्बे उसको देख के ही लग रहा है। लेकिन कलेक्टर साहब ने तो उसको देखते ही नेचुरल डेथ बोल दिया। नेचुरल डेथ बोल दिया। तो उसके बाद कलेक्ट उसके बाद क्या हुआ अपना ये कलेक्टर साहब ने जो हल्फनामे में बंदे खड़े किए थे तो दो बंदे इसकी तरफ़ से जो गवाह होते हैं वो नॉर्मल होते हैं ना इसकी तरफ़ ना उसकी तरफ़ उसकी तरफ़ से दो गवाह खड़ा किए। जैसे ही उनको पता चला कि ये ये लड़की के बुआ का लड़का है मैंने ज़बरदस्ती कोशिश किया वहाँ पे खड़े होने की कपिल भैया ने मेरी हेल्प की कि एक को तो हमें हम में से खड़ा रखो बाकी सबको उन्होंने बाहर खड़ा कर दिया। तो उनको जैसे ही मालूम पड़ा वो भैया मुझसे कि मुझे हिंदी आती है मुझे मराठी नहीं आती है तो वो सब आपस में मराठी में बात करना चालू कर दिए। उन्होंने हल्फनामा रेडी किया उसको हल्फनामा रेडी किया उसके बाद इन्होंने हमें बाहर भेज दिया। उन्होंने उन्होंने हमें बाहर भेज दिया। उसके बाद हम ऊपर बैठे थे अचानक से मेरे मामा को और मेरे भाई को इन्होंने बुलाया अंदर। तो इन्होंने क्या बोला मेरे मामा को इन्होंने ऑफ़र दिया कि अगर आप कंप्लेंट नहीं करते हो तो हम आपको बॉडी दे देंगे। आप बॉडी लेके जाओ। मामा बोले ऐसे कैसे? मुझे तो पूरा शक है मेरी बेटी का मर्डर हुआ है। हमें शक है हम ये नहीं बोल रहे किसने किया हमको शक है हमको तो जस्टिस चाहिए। इसके साथ क्या हुआ हमें ये पता करना है। तो वो बोला ठीक है। तो यहाँ के एसएचओ साहब मेरे साथ कांटेक्ट में थे क्योंकि हम लोग यहाँ पे कंप्लेंट करने की कोशिश की लेकिन एसएचओ साहब ने बोला नहीं यहाँ पे कंप्लेंट आपकी होगी नहीं आपको वहीं करनी पड़ेगी। तो एसएचओ साहब ने बोला ये बंदा अगर आपकी बात नहीं सुन रहा है तो आप उसको सीधा जाके बोलो कि भैया अगर आपने मेरी कंप्लेंट नहीं ली या अभी आपने इसके साथ कुछ नहीं किया तो आप मैं सीएम ऑफ़िस गोवा और एचएमओ अमित शाह केंद्र मंत्री उनको दोनों को मैं मेल कर रहा हूँ। आपका नाम लिख के और आपका नंबर लिख के। तो वो मेरे पे चिल्ला दिया। तेरी हिम्मत कैसी हुई ऐसे मेरे से बात करने की? तू मुझे धमकी दे रहा है? ये डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर। वो ऐसा मेरे पे चिल्लाया है वहाँ पे वो एकदम अजीब ही उसका बिहेवियर हो गया। उसके बाद मैंने इन्होंने मुझे बोला था एसएसओ साहब ने कि उनको बोलो कि भैया जो हमारी जो पोस्टमार्टम होगी ना वो हम सिंगल बंदे से नहीं कराएँगे। हमको बोर्ड चाहिए हमको पूरी टीम चाहिए। हमको पूरा मतलब पूरा अच्छे से कराना है। उसके बाद उन्होंने पता नहीं आनन फानन में उन्होंने लड़के को बुलाया लड़के को खड़ा कर दिया उन्होंने लड़के से वो स्टेटमेंट ले रहे हैं। मेरे मामा से उन्होंने कोई स्टेटमेंट ली नहीं ली मेरे से कुछ नहीं लिया हमारे हमसे किसी से पूछताछ ही नहीं हुई कि भैया तुम क्या करवाना चाह रहे हो। उसने आनन फानन में अंदर पोस्टमार्टम चालू करवा दिया। वो लड़के को खड़ा कर लिया। उससे सवाल क्या कर रहा है जी वो लड़के से कि तुम्हारी शादी से पहले तुमसे तुम्हारे माँ बाप ने राशि मिलवाई थी?
तुम के तुम ये कलेक्टर सवाल कर रहा है, तुम कलेक्टर हो, तुमको पूछना चाहिए तुम लड़की को कैसा, मतलब तुम एक इतने बड़े तुम अधिकारी हो, तुम्हारे तो नज़र इतनी तेज होनी चाहिए कि इसने किया है नहीं किया है, तुम्हें समझ में आता है।
ये कौन सवाल कर रहा था कल?
तो ये तो एक तरफा उन्होंने लेके चले स्टार्टिंग से ही। उसके बाद वो लड़के से उन लोगों ने पूछताछ किया, जो भी किया। थोड़ी देर बाद हमको मालूम पड़ता है जो नॉर्मल पोस्टमार्टम होता है उसमें तीन चार घंटा लगता है, आधे पौने घंटे में पोस्टमार्टम हो गया और रिपोर्ट भी आ गई। वो हम और चार पन रिपोर्ट में इन्होंने बोला जी नेचुरल डेथ है, उसमें ये नहीं लिखा हुआ है किस वजह से डेथ हुई, डेट ऑफ टाइम क्या है, और जो इन्होंने वो लिया था विसरा लिया, उसकी रिपोर्ट पेंडिंग में है।
क्या रिपोर्ट आई? हाँ।
तो उसके बाद अचानक से पीछे मैं मुड़ के देख रहा हूँ तो आवाज़ आती है, मुड़ के देखा तो लड़का गिर गया। लड़का जब डेढ़ घंटे खड़ा था तब नहीं गिरा, वो सीट अपना टेबल चेयर पे बैठते ही सीधा गिर गया। तो गिरते ही आवाज़ आई तो सब मुड़ के भागे, वो बेहोश हो गया लड़का। तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर अपने उस पे से कुर्सी पे से उठता है, उसकी तरफ भाग के बोलता है इसको जल्दी जाओ, इसको हॉस्पिटल में एडमिट करो। अरे तुमको क्या लेना है उससे भाई, है वो बेहोश हुआ है, उसके माँ बाप पानी पिलाएंगे, वो खड़ा हो जाएगा, इसको हॉस्पिटल में, उसको उसने हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया।
इसका अंतिम संस्कार कहाँ हुआ आपकी बहन?
मैं आज ही हुआ है, मैं वहाँ तक भी आपको लेके आता हूँ।
हम्म, वही बताइए फिर हम आगे।
हाँ, आज ही उसका अंतिम संस्कार हुआ है। हमारे पास कॉल आया था कि आप लोग आ जाइए। हम लोगों ने उनसे ये बोला था कि हमको, मेरी मामी है, उनकी इकलौता बच्चा है उनका, कि तुम लोग यहाँ पे उसको लेके आओ।
हम्म।
लेकिन उन लोगों ने साफ इनकार कर दिया, क्योंकि उन लोग को शक था, शक नहीं, उन लोग को यकीन था अगर हम लोग यहाँ बॉडी लेके आएंगे ये दोबारा पोस्टमार्टम करवाएंगे और उसमें दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, क्योंकि हर जगह के तो पुलिस वाले नहीं बिके हुए हैं ना।
तो आप लोग देख रहे हैं एक डायरी आप दिखा रहे थे जिसमें उसने काफ़ी बातें लिखी हैं। तो इस डायरी को अगर आप पढ़ेंगे तो इसमें 80 परसेंट नाइन्टी परसेंट जो बातें लिखी हैं वो निगेटिव हैं उसके ससुराल वालों के ख़िलाफ़, ससुराल वालों के बिहेवियर के ख़िलाफ़, चाहे पति हो, ससुर हो, सास हो, ननद हो। इसको पूरा पढ़ा नहीं जा सकता, लेकिन मैंने काफ़ी पढ़ा है, उसके बाद ही ये वीडियो बना रहा हूँ। तो इस डायरी को अगर पढ़े पढ़ा जाएगा, जांच की जाएगी तो काफ़ी बातें निकल कर सामने आएंगी। और इसी डायरी के आधार पर इन लोगों को डाउट है कि उसका मर्डर भी हो सकता है, आ, लेकिन पुलिस जांच करेगी, पूछताछ करेगी, तभी सच निकल कर सामने आएगा। लेकिन अब इनके पास कुछ भी नहीं है, उसका अंतिम संस्कार भी कर दिया गया, कोई रिपोर्ट भी नहीं इसके पास। अगर गोवा में फाइट करनी है तो उसके लिए इनके पास रिसोर्सेज चाहिए, नेटवर्क चाहिए, अच्छे वकील चाहिए, जो इनके पास नहीं होगा। आम आदमी है, ज़्यादा कमाते भी नहीं हैं, तो अगर फाइट करनी है, लीगल फाइट करनी है, तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा पैसा भी चाहिए, अच्छा वकील करना होगा, फिर प्रशासन में भी थोड़ा सा जान पहचान होनी चाहिए। जैसा कि इनका कहना है कि वहाँ के कलेक्टर साहब ने इन्हें कोऑपरेट नहीं किया और ना ही पुलिस ने कोऑपरेट किया।
मुकदमा दर्ज हुआ कि नहीं?
नहीं किए।
मुकदमा भी दर्ज नहीं हुआ, जबकि ऐसे मामले में, डाउटफुल मामले में मुकदमा दर्ज होता है, लेकिन मुकदमा भी दर्ज नहीं हुआ। तो ये लोग हैरान हैं, परेशान हैं, दुखी हैं कि अपनी बेटी के लिए, अपनी बहन के लिए कुछ कर नहीं सके, उसे न्याय भी नहीं दिला सके। अब डायरी है, डायरी को पढ़ते होंगे तो इनको दुख होता होगा और इन्हें लगता होगा मेरी बेटी, मेरी बहन का मर्डर कर दिया गया और हम कुछ नहीं कर पाए। अब देखते हैं इस मामले में क्या होता है। फरीदाबाद अगर डेड बॉडी यहाँ पर आ जाती तो ये लोग फरीदाबाद पुलिस में शिकायत कर सकते थे और यहाँ पर पोस्टमार्टम करा सकते थे, जिसमें कुछ बातें निकल कर सामने आ जाती, जैसा कि जहर दिया होता तो बिसरा रिपोर्ट में आ जाता, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आ जाता। लेकिन अब ये लोग मजबूर हैं, असहाय हैं, कुछ कर नहीं सकते। हालांकि कोई उम्मीद है सर न्याय की?
बिल्कुल उम्मीद है और हम लोग तब तक लड़ते रहेंगे जब तक हमको न्याय नहीं मिलता।
हम्म।
हम लोग रुकेंगे नहीं।
जलाया है, दफनाया है उसको?
जलाया है उसको, आज ही जलाया है,
हम्म।
पूरा जलाया है और
फरीदाबाद में किया या वहीं गोवा में
गोवा में ही किया है। वो बॉडी लेके ही नहीं आया उसको। उनको हमने इतना रिक्वेस्ट किया और मेरे पास रिकॉर्डिंग है, मैंने उनको बोला जो हम लोग आपस में मन मुटाव है उसको साइड में रखते हैं।
हम्म।
एक माँ है, एक बाप है, एक माँ नहीं दो माँ है और दो बाप है जो उनकी वजह से जी रहे हैं, कम से कम उनको देखने तो दो। हाँ नहीं, मेरा बच्चा हॉस्पिटल में एडमिट है, वो बच्चा आज उठा हॉस्पिटल से, एंबुलेंस में आया, क्या वो एयरपोर्ट तक नहीं आ सकता था? क्या उसको पैदल चल के आना था गोवा से यहाँ तक?
तो आप लोग देख रहे हैं ये लोग न्याय न मिलने से दुखी हैं। हालांकि कुछ उम्मीद है कि कोई ना कोई बड़ा ऑफिसर देखेगा, कोई मंत्री देखेगा, कोई मोदी जी, अमित शाह देखेंगे तो इनको न्याय दिलाएंगे। अब देखते हैं इनको न्याय मिलता है कि नहीं। ये फरीदाबाद ओल्ड अहीरवाड़ा में रहते हैं और इनका जो इनकी बहन का ससुराल है आरपीएस सवाना में है। गोवा में पहली Wedding Anniversary पर गए थे, वहीं पर इनकी बहन की और इनकी बेटी की मौत हुई, हत्या हुई, क्या हुई ये तो सस्पेंस में है। अब आगे जो भी होगा आपको बताया जाएगा। Faridabad News से धर्मेंद्र प्रताप सिंह, नमस्कार।